Hello everyone, welcome to my channel Stenotubers. और जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि आज पहली स्ट्रैटेजी का वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड होगा। सो, मैंने ये स्ट्रैटेजी तैयार कर ली है फॉर SSC stenographer 2022 strategy for those who want a government job at any cost. इस चीज़ से मेरा मतलब है कि जिनको अभी एक नौकरी चाहिए बस, तो ये स्ट्रैटेजी उनके लिए है कि लाइक कि आपको बहुत ज़्यादा हाई स्कोर नहीं करना कि आपको ग्रेड सी चाहिए या अपना मनपसंद डिपार्टमेंट चाहिए, जैसे कि कुछ लोगों को चाहिए होता है। तो ये उन लोगों के लिए स्ट्रैटेजी है जिनको किसी भी कीमत पर बस एक जॉब चाहिए, चाहे वो ग्रेड डी की हो या ग्रेड सी की हो, डजेंट मैटर। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। Strictly for those aspirants who have completed their syllabus and have given 2 to 3 attempts but not able to qualify. Okay, so, uh, यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी कि uh, इस वजह से मैंने यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि ये स्ट्रैटेजी उन्हीं लोगों के लिए वर्क कर सकती है जिनका सिलेबस कंप्लीट हो। ठीक है, अगर आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा तो इसका मतलब आपके कॉन्सेप्ट्स नहीं क्लियर हैं। कॉन्सेप्ट्स नहीं क्लियर होंगे तो फिर आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर सकते जब तक कि आपका कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है। और जिन्होंने 2 से 3 अटेम्प्ट दे रखा है लेकिन वो कुछ ऐसी गलतियां कर रहे हैं कि वो क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हैं। ठीक है, I hope कि मेरी बात आपके समझ में आ रही होगी, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि बच्चा मेहनत तो बहुत करता है, ठीक है, सारी चीज़ें पढ़ता है, सारी बुक्स लेता है, मेहनत करता है, लेकिन उसका पेपर क्वालिफाई नहीं हो पा रहा होता है। तो हो सकता है कि इस वीडियो के थ्रू आपको कुछ ऐसा पता चले जिससे आप अपने आप में इम्प्रूवमेंट ला सकें और इस बार इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकें। ओके, लेट्स मूव। तो रिगार्डिंग कट ऑफ, हाँ, सबसे पहले मैं आपको अपनी यहाँ पे कट ऑफ की बात क्लियर कर दूँ कि जब भी आप कोई एग्ज़ाम देने जा रहे होते हैं, ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ तो हम ये करते हैं कि उसका सिलेबस जानते हैं, ठीक। दूसरी चीज़ हम क्या करते हैं कि उसकी कट ऑफ देखते हैं कि आखिर उसमें जो कंपटीशन है वो कितना है। ठीक है, ये नहीं कि बस बुक लिया और किसी ने बता दिया तो पढ़ना शुरू कर दिया। ठीक है, तो सबसे पहले आपको इसमें मेरिट जान लेनी चाहिए। तो मैंने जनरल के अकॉर्डिंग यहाँ पे मेरिट लिखी हुई है पिछले कुछ सालों में, 2 से 3 या 4 सालों में। तो अगर आप कंफर्म सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ इसके आसपास कहीं लाई करना पड़ेगा। ठीक है, और अगर आप ग्रेड डी का देख रहे हैं जनरल वालों के लिए तो आपको 150 के आसपास कहीं लाई करना पड़ेगा। ठीक है, अब अदर कैटेगरीज़ की बात करते हैं तो अदर कैटेगरीज़ के लिए आप इन्हीं स्कोर में प्लस माइनस कर सकते हैं। ठीक है, और एक मिनट, सॉरी, आप क्या कर सकते हैं कि इन्हीं कट ऑफ में प्लस माइनस कर सकते हैं। ठीक है, आप एसएससी की साइट पे जाइएगा और पिछले दो दो से तीन सालों का रिज़ल्ट उठाइएगा। ठीक है, फाइनल और प्री भी।
तो इन दोनों की मेरिट देखिएगा और उस अकॉर्डिंगली अपनी अपनी कैटेगरी की मेरिट का आइडिया लगाइएगा, ठीक है। मैं यहाँ पे इस, यहाँ पे डिटेल में डिस्कस नहीं कर रही, तो इस वजह से। अब आपको मैं, हाँ, एक और चीज़ बताती हूँ कि टारगेट जो आपको रखना है अपना, जनरल वालों के हिसाब से है ये, आप अपनी कैटेगरी के हिसाब से आगे पीछे कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको सिर्फ जॉब चाहिए, क्योंकि आप अगर उन एस्पिरेंट्स में से हैं जिस जिसको सिर्फ जॉब चाहिए, तो उसको 150 से लेकर और 155 के बीच में कहीं स्कोर करना होगा। समझ रहे हैं आप? 150 का मतलब ये नहीं कि 150 ही करना है, अगर ज़्यादा आते हैं तो बहुत अच्छी बात है और कम आते हैं तो फिर क्या कर सकते हैं। लेकिन आपको ये टारगेट माइंड में सेट करके रखना है कि आपको इतना तो स्कोर करना ही करना है अगर आपको एक जॉब लेनी है, स्पेशली SSC stenographer की, ठीक है। ओके, सो इंग्लिश की अगर हम बात करें तो आपको टोटल हंड्रेड क्वेश्चन मिलते हैं इंग्लिश में, ठीक है, जो एक एक नंबर के होते हैं। उसमें आपको कम से कम 85 से लेकर 88 तक क्वेश्चन सही करने हैं, ठीक है। आपको 85 से लेकर 88 के बीच में मिनिमम मार्क्स लाने ही लाने हैं। ये मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि आप जिसको जॉब चाहिए सिर्फ, तो उसको एक पर्टिकुलर स्टैंडर्ड चाहिए होता है कि इन्हीं नंबर्स तक जाना है और मुझे यही स्कोर करना है। बात करते हैं रीजनिंग की, तो रीजनिंग में आपको आउट ऑफ 50 एटलीस्ट 42 से लेकर 45 के बीच में मार्क्स लाने होंगे, ठीक है। ये कैसे आएंगे मैं आगे बताऊंगी। और तीसरी बात आ गई यहाँ पे जनरल अवेयरनेस की। तो देखिए नॉर्मल नॉर्मली एवरेज बच्चे का जो स्कोर है जनरल अवेयरनेस में वो 50 में अराउंड 20 तक लाई करता है, ठीक है। इससे तो एवरेज बच्चा नहीं ही कर पाता है। तो आपको अगर आप एवरेज हैं तो 20 तो आप लाएंगे ही लाएंगे, ठीक है। आपको 22 से लेकर 25 नंबर के बीच में स्कोर करना होगा, किसमें, जीए में। गॉट it, ठीक है। अगर हम इसका ओवरऑल टोटल देखेंगे इन सब का, जैसे मैंने आपको बताया है, मैंने ये डिवाइड जो किया है, इनका टोटल अराउंड 146 से लेकर 155 के बीच में बन रहा है, ठीक है। आपको अब इसका मतलब आप ये समझिए कि मैंने यहाँ जो टारगेट रखा है वो 150 टू 155 है। अब यहाँ जो मैंने डिवाइड किया है ना ये नंबर, ये 146 से 155 है। तो आपको इतना तो दिमाग में रख के ही चलना है कि 150 तो आपका टारगेट होना ही होना चाहिए, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट में। आ, हाँ, ये चीज़ मैं आपको पहले बता दूँ कि चूँकि आपका सिलेबस ऑलरेडी कंप्लीट है, ठीक है। फिर आपका, आपने अगर एक या दो या तीन अटेम्प्ट दे रखे हैं तो आपको आइडिया भी होगा कि पेपर कैसा आता है, पेपर में टाइम कैसा मिलता है, कैसे टाइम को मैनेज करते हैं या कैसे आप क्वेश्चंस आते हुए भी गलत कराते हैं, इन सब चीज़ों का आइडिया आपको होगा, ठीक है। I am assuming this क्योंकि मैं ये उन बच्चों को नहीं बता रही जो अभी नए नए जिन्हों जिन्होंने अभी नए नए शुरुआत करी है, ठीक है। ये उनके लिए है भी नहीं स्ट्रैटेजी, उनके लिए अलग से बनाऊँगी। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले S S C previous years के क्वेश्चन पेपर्स के क्या देने हैं, तीन से चार मॉक्स देने हैं, ठीक है। अभी अभी तक आप क्या करते आए हो मुझे नहीं पता, वो आपकी अपनी स्ट्रैटेजी हो सकती है, आपकी अपनी तैयारी का पेस हो सकता है, बट आज से अभी से मैं ये बताना चाहूँगी कि सबसे पहला काम आपको कल क्या करना है कि तीन से चार मॉक्स देने हैं। अगर आप दो दिन ले लीजिए कोई दिक्कत नहीं है, दो दो घंटे के मॉक्स होते हैं, मुश्किल से आप दो या तीन ही दे लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है कि चार ही चार देने हैं, आप दो भी दे सकते हैं, ठीक है, अपने टाइम के according. S S C previous years question papers के मॉक्स कहाँ मिलेंगे, जहाँ तक मुझे पता है तो ये टेस्ट बुक्स पे तो आराम से अवेलेबल हैं, ठीक है। आप एक बार बाईजू ऐप पे चेक कर सकते हैं, जो कि ग्रेड अप अब बाईजूस का हो गया है, तो आप इस पर भी चेक कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये पक्का पता है कि टेस्ट बुक पे अवेलेबल है, ठीक है, प्रीवियस ईयर्स के फॉर्म में। Note down your weak topics. जब आप मॉक दे लेंगे, ठीक है, जस्ट अ मिनट, जब आप मॉक दे लेंगे फिर आपको क्या करना है, उसके बाद आपको देखना है, जैसे आपने इंग्लिश सब्जेक्ट लिया, ठीक है, मान लीजिए आप उसमें वोकैब्स का पार्ट ज़्यादा गलत कर रहे हो, ठीक है, आपको दिख जाएगा कि किसमें मैंने आ, किस सब्जेक्ट में कितने क्वेश्चन और किस टॉपिक में गलत किए हैं, वो सब खुद ही वो एनालाइज करके दे देते हैं, ठीक है। वोकैब्स का पार्ट गलत हो रहा है, सेकेंडली आपका रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन गलत हो रहा है, थर्डली हम मान लेते हैं आपका नरेशन नहीं सही है, ठीक है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन, ठीक है, स्पीच, ओके। सो अब आपको पता है कि आपकी ये जो ये पार्ट है वोकैब्स, ये नहीं स्ट्रॉन्ग है, रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन का पार्ट वीक है, नरेशन का पार्ट वीक है, ठीक है। तो आपको अब क्या करना है कि जो बाकी सारे टॉपिक्स थे उन पे तो आपको ध्यान देना ही देना है, लेकिन जो ज़्यादा ध्यान देना है वो आपको इन इन टॉपिक्स पे, वोकैब्स, रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन और नरेशन, ताकि जो आपके नंबर बिगड़ रहे हैं, जो ख़राब हो रहे हैं, वो इन टॉपिक्स के थ्रू ही सुधर सकते हैं, ठीक है। ये बात हो गई इंग्लिश की। सोर्सेज क्या रखने हैं, कैसे तैयारी करनी है, ये मैं आगे आपको एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है, डोंट वरी। अब हम बात करते हैं रीजनिंग की। फिर आपने जब मॉक टेस्ट दे लिया, रीजनिंग में भी कुछ टॉपिक्स ऐसे होंगे जो कभी-कभी नहीं आते हैं, या कभी-कभी ऐसा होता है कि हमने वो टॉपिक्स पढ़ पढ़ रहे होते हैं, पढ़ रखे होते हैं, लेकिन वो एग्ज़ाम टाइम पे या मॉक टेस्ट देते टाइम हम उनको सॉल्व नहीं कर पाते। तो उसका एक ही रीज़न हो सकता है कि आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो अच्छे से क्लियर नहीं हैं, ठीक है। इससे होगा क्या, मान लीजिए आपने रीजनिंग में आपने एक पर्टिकुलर टॉपिक कोई सीरीज़ है, ठीक है, सीरीज़ का टॉपिक रहता है, नंबर सीरीज़ या अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़, आप आपके वो क्वेश्चंस नहीं हो रहे हैं, ठीक है। लेट्स अज्यूम कि एक सीटिंग अरेंजमेंट्स आती हैं, ठीक है, मान लीजिए आपके वो क्वेश्चन गलत हो रहे हैं, हालाँकि आपको आता है, पता है आपको कि कैसे सॉल्व करना है, लेकिन आप नहीं कर पा रहे हो, तो ये ये टॉपिक्स आप कहीं नोट कर लीजिए, ये सीटिंग अरेंजमेंट्स और सीरीज़ का, ठीक है।
अब आपको क्या करना है, इन्हीं टॉपिक्स के वीडियोज़ देखने हैं यूट्यूब पे और इनको और स्ट्रॉन्ग करना है। जो क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं वो तो आपके प्लस पॉइंट ही हैं, इस बात को समझने की कोशिश करिए। लेकिन जो क्वेश्चंस आप नहीं सही कर पा रहे हो, भले वो आपको आता है या नहीं आता है, वो टॉपिक्स ही होंगे जो आपको एज देंगे क्वेश्चन पेपर में और दूसरों से आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जनरल अवेयरनेस। ओके, मैंने इसमें तुक्के इसलिए लिखे हुए हैं क्योंकि कभी-कभी देखिए कोई ऐसा बच्चा तो नहीं है जिस जिसको पचास में पचास क्वेश्चंस आते होंगे। हाँ, आप एक बार इंग्लिश में कह सकते हैं कि वो सौ में सौ सही करेगा, रीजनिंग में कह सकते हैं कि वो सौ में सौ सही करेगा, लेकिन जनरल अवेयरनेस में कोई भी बच्चा ऐसा नहीं है जो फिफ्टी आउट ऑफ फिफ्टी लेके आएगा, ठीक है। तो आपको देखना ये है कि कुछ तो आपकी बेसिक नॉलेज होगी पहले की भी, ठीक है, जो आप कम से कम कुछ नहीं तो दस से पंद्रह नंबर तो आप ले ही ले आएंगे, ठीक है, ये मैं मानती हूँ। बाकी आपको देखना यह है कि उन क्वेश्चंस में जो कि प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं उसमें आप अगर अपने लॉजिक लगा के या कोई रिलेशन जोड़ के या एलिमिनेशन के ऑप्शन से या अपनी माइंड मेमोरी से कुछ भी अगर आपका ऐसा तुक्का लग रहा है तो वो कितने क्वेश्चंस आप सही कर पा रहे हैं। मान लीजिए ऐसे पाँच क्वेश्चंस हो सकते हैं, ऐसे दस क्वेश्चंस भी हो सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी पर्सनल नॉलेज पे डिपेंड है कि आप तुक्के कितने लगा पा रहे हैं, ये भी आपको नोटिस करना है इन तीन से चार मॉक्स में, ठीक है। क्योंकि जीए में जो नंबर आते हैं वो बहुत ही अलग अलग तरीक़ों से आते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि आपने जीए का कोर्स कभी पूरा ही नहीं हो सकता, किसी भी बच्चे से आप पूछ लीजिए जीए का कोर्स कभी कंप्लीट नहीं हो सकता, कितना भी आप पढ़ लीजिए, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी है, ओके ओके। अब हम बात कर लेते हैं कि हमें अलग अलग तीनों सब्जेक्ट के लिए, जो कि reasoning, English and general awareness, इन तीनों के लिए आपको अगर 150 मार्क्स अचीव करने हैं sscstenographer में आउट ऑफ 200, तो ऐसी क्या स्ट्रैटेजी रह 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 सकती है कि इन दो महीनों में, ठीक है, इन दो महीनों में आप वो काम करें जिससे आपको एक नौकरी मिल सके, ठीक है। आपका एम ग्रेड सी नहीं है, अगर आपका एम कुछ और नहीं है, आपका एम आपने अपने होम टाउन आना नहीं है, तो आपका एम बस इतना है कि नौकरी मिल सके। ये उन बच्चों के लिए है, ठीक है। इसलिए मैंने इसमें ज़्यादा बहुत ज़्यादा डिस्क्राइब नहीं कर रखा है कि ये भी बुक वो भी बुक, मैंने इसमें लिमिटेड सोर्सेज रखे हैं और उसी हिसाब से रखे, क्योंकि मैंने भी दो से तीन बार पेपर दिया हुआ है, तो मुझे भी बहुत ब्रॉड आइडिया हो चुका है कि एसएससी किस स्फेयर में और किन तरीक़ों से क्वेश्चंस पूछती है इस एग्ज़ाम में, ठीक है। तो उस नॉलेज के बेसिस पर ही मैंने ये स्ट्रैटेजी तैयार करी है, ठीक है। जिनको ग्रेड सी लेना है उनके लिए सिंपल सी बात है अलग स्ट्रैटेजी हो सकती है, क्योंकि क्यों क्योंकि उनको मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी, तो उनको थोड़े से अपने सोर्सेज भी बढ़ाने पड़ेंगे, ठीक है। आप किसी एक बुक से जनरल अवेयरनेस पढ़ेंगे और आप कहेंगे मेरे फिफ्टी में ट्वेंटी फाइव या थर्टी मार्क्स आ जाएंगे, तो दैट्स नॉट पॉसिबल, ओके। तो मैं यहाँ पे प्रैक्टिकलिटी के साथ आपको स्ट्रैटेजी प्रोवाइड कर रही हूँ ताकि आप अपने एग्ज़ाम में अच्छा परफॉर्म कर सकें और एक गवर्नमेंट जॉब ले सकें। ऑलराइट, लेट्स बिगिन।
ओके, सबसे पहली बात है identify your weak topics with the help of mocks, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया, ठीक है। मान लीजिए आपके वीक टॉपिक्स में series, missing number, directions etcetera हैं। जैसे मेरा एक वीक टॉपिक है मिसिंग नंबर, <laughs> ये मैंने बहुत प्रैक्टिस करी है, इनफैक्ट आज तक करती हूँ, बट फिर भी मेरा ये अभी तक, अ, अ, स्ट्रॉन्ग पॉइंट नहीं हो पाया है, ठीक है, maybe by some reason, for some reason और नॉट, ठीक है। तो आपको अपने वीक टॉपिक्स नोट करने हैं। अब आप ये मत पूछिएगा कि वीक टॉपिक्स कैसे पता चलेंगे, वो तो ऑब्वियस सी बात है कि आप मॉक देंगे, उसमें जो क्वेश्चन गलत करेंगे, कोई ऐसा क्वेश्चन होगा कि आप उसको आते हुए भी गलत करेंगे, तो वो भी आपके वीक टॉपिक में आएगा, क्योंकि जो आपका स्ट्रॉन्ग टॉपिक होगा वो क्वेश्चन आप कभी गलत कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो इसमें वीक और स्ट्रॉन्ग टॉपिक ही होंगे, इसमें एवरेज टॉपिक कुछ नहीं हो सकता। तो उन सारे टॉपिक्स को जो भी क्वेश्चंस हों, ठीक है, आपको वो तो पता है ना, मान लीजिए क्वेश्चन का नाम नहीं पता किसको क्या कहते हैं, लेकिन ये तो पता है ना कि किस टाइप का क्वेश्चन है, उसको अपने पास एक जगह नोट करके लिख लीजिए कि रीजनिंग में मेरे जो दो तीन मॉक्स मैंने दिए प्रीवियस ईयर्स के, तो ये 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 टॉपिक्स हैं जिन जिनमें मैं अच्छा नहीं परफॉर्म कर पाया या कर पाई, ठीक है, उसको नोट डाउन कर लीजिए कहीं। फिर थर्ड चीज़, उस, उसको, उसका नाम सर्च करके, जैसे आपने, अ, गूगल पे डाला कि S S C, अ, नंबर सीरीज़, ठीक है, फिर, अ, कॉन्सेप्ट, ठीक है, अगर इतना ही आप डाल देंगे तो भी आपका, अ, गूगल पे, अ, यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल आ जाएँगे जो आपको इन नंबर सीरीज़ का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर कर देंगे, ठीक है। बिलीव मी और नॉट, आज यूट्यूब पे बहुत सारी चीज़ें हैं आजकल जो आपको प्रोवाइड कर देती हैं। अड्डा टू फोर सेवन हो गया, टेक्स्ट बुक हो गया, या इन सबसे भी बहुत अलग कई कई तो इंडिविजुअल लोग ही पढ़ाते हैं, तो वही आपकी कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर कर देंगे, ठीक है। कोई भी रैंडम, अ, वीडियो उठाइए और उसको देखिए, ठीक है, कितना भी ख़राब इंसान होगा लेकिन आपका वो जो कॉन्सेप्ट है ना वो ज़रूर क्लियर करेगा वहाँ पे, ठीक है। तो पर्टिकुलर किसी चैनल के साथ स्टिक होके मत रहिए, ओके, ठीक है। कुछ शॉर्ट ट्रिक्स भी होती हैं जो, अ, मैंने सीखी थी, वो भी मैं आपको बताऊंगी। जैसे पर्टिकुलर किसी क्वेश्चन को, अ, ऐसे ना सॉल्व करते हुए हम कैसे सॉल्व करें कि उसमें टाइम बचे, ठीक है, या किसी किसी क्वेश्चन में कन्फ्यूज़न हो जाती है तो हम उसमें कैसे क्या करें, ठीक है। वो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस पे बेस्ड हैं, इसलिए मैं practice them from previous years questions और any book like Kiran, T C S pattern, reasoning book और फ्रॉम एनी अदर बुक। मैंने, अ, काफ़ी सारी बुक्स देख रखी हैं ऑनलाइन जो कि टी सी एस पैटर्न पे अवेलेबल हैं, अ, प्रीवियस ईयर्स रीजनिंग की, तो आप उन्हें लेके प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ये ध्यान रखिएगा कि, अ, जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन है वो C P O, C G L, C H S L, steno, M T S और वो भी लास्ट थ्री इयर्स के, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप नाइन्टी सेवन के, अ, अ, नाइनटीन नाइन्टी सेवन के लेके सॉल्व कर रहे हो, उसका कोई, अ, रेलेवेंसी नहीं है, ठीक है। दो हज़ार बाईस में जी रहे हो आप, तो आपको पिछले तीन साल के पेपर सॉल्व करने हैं, ठीक है। वो इन सारे के हो सकते हैं, इंक्लूडिंग अगर इस, इसके अलावा भी कोई एग्ज़ाम बच रहा है तो उसकी भी आप सॉल्व कर सकते हो। इन सब चीज़ों से आप फोर्टी प्लस आराम से स्कोर कर लोगे, I guarantee you that, okay.
Let's move to English. English में आपको क्या करना है, क्योंकि मैं मा, मैं ये मान के चल रही हूँ कि आपका सिलेबस कंप्लीट है और आपने एक या दो या तीन अटेम्प्ट दे रखे हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको रिवाइज़ करना है पैरामाउंट बाय नीतू सिंह, ठीक है। इसको अच्छे से रिवाइज़ करना है, इसके सारे रूल्स, वोकैब्स, स्पेशली जितने भी वोकैब्स हैं, ये वोकैब्स ऐसे हैं, बेसिक्स वोकैब्स हैं जो आपको हर चीज़ में काम आएंगे, ठीक है। वो क्लोज पैसेज हो, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो, कहीं भी हो, आपको वन टू ऑल काम आएंगे वो। और क्लोज टेस्ट में रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, ये फिलअप्स में भी आपको कहीं कहीं मिल जाएंगे। बेसिक कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होता है इस बुक से, और इडियम्स एंड फ्रेजेस भी इस बुक से आप अच्छे खासे क-, अ, अ, कर सकते हो कवर, ठीक है। दूसरी बात है लूसेंट इंग्लिश या आर एस अग्रवाल ऑब्जेक्टिव इंग्लिश। अब मैंने ये दोनों बुक्स नहीं पढ़ी है तो मैं इनका रिव्यू नहीं बता पाऊँगी, लेकिन कई बच्चे यूज़ करते हैं और पढ़ते हैं, तो आप बेशक इन दोनों बुक्स से भी रिवाइज़ कर सकते हैं अगर आप इसी बुक से पढ़ते आए हैं। तीसरी बात हमारी आती है the mirror of common error by Ashok Singh. अब चूँकि हमारी डेट आ चुकी है सत्रह और अट्ठारह, तो I hope कि आपको, आप लोगों को टाइम तो नहीं है ये बुक करने में, बट फिर भी अगर आपका है आ, आ, मन, आपकी एरर काफ़ी गलत होती हैं, तो आप इस, इस बुक को एक बारी कर सकते हो। अगेन I am repeating कि आप सिर्फ लास्ट तीन साल की क्वेश्चन करना, ना कि सारी बुक, ठीक है, क्योंकि टाइम हमारे पास कम है, तो टाइम को देखते हुए हमें ये चीज़ करनी पड़ेगी। M B publication by A K Singh, ठीक है, इसमें भी एम बी पब्लिकेशन बहुत मोटी बुक है, तो आपको लास्ट तीन से चार ईयर्स के क्वेश्चंस करने हैं। स्पेशली जो आपका ध्यान होना चाहिए वो दो हज़ार बाईस, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बीस, ये जो तीन साल है ना, स्पेशली इन पे ध्यान होना चाहिए फॉर पी वाई क्यूज़। आपको होगा क्या कि इससे आइडिया लग जाएगा क्लोज टेस्ट का, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का और आइडिया ऑफ अपकमिंग क्वेश्चंस कि आने वाले एग्जाम्स में एसएससी आपसे कैसे क्वेश्चंस पूछ सकती है। ऑल राइट, फिफ्थ पॉइंट है हमारा किरण पी वाई क्यूज़ या अरिहंत। देखिए बुक आप पे डिपेंड करती है, अगर आप किरण की लेना चाहें तो ले सकते हैं, अरिहंत की लेना चाहें तो, तो ले सकते हैं, एम बी एप्लीकेशन की लेना चाहें तो ये ले सकते हैं। छठी चीज़ है हमारी daily read only one para from any English newspaper. अब हम न्यूज़पेपर की बात करते हैं तो कई बच्चे बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा या टाइम नहीं हमारे पास, तो आप एक काम कर सकते हो कि आप न्यूज़पेपर में सिर्फ एक कोई पैरा छाट सकते हो और उसी पैरा को रीड कर सकते हो बजाय पूरा न्यूज़पेपर पढ़ने के, ठीक है। आप इतना सब कुछ कर लोगे ना तो आपके एटी प्लस मार्क्स तो बहुत आराम से आ जाएंगे, बहुत आराम से, क्योंकि ऑलरेडी आपका सिलेबस कंप्लीट है और आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं। ओके, नेक्स्ट हमारी स्ट्रैटेजी है जनरल अवेयरनेस की, ठीक है, एक सेकेंड। नेक्स्ट हमारी जो स्ट्रैटेजी है वो जनरल अवेयरनेस की है। आप इसमें इसको दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, एक तो स्टैटिक पार्ट और एक करंट अफेयर्स। तो आपको करना क्या है कि इसको सिर्फ अक्टूबर के महीने में कवर करना है, क्योंकि हमारी नवंबर लास्ट डेट आ गई है।
ठीक है? और सेकेंड चीज़ आपको जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो कवर करनी है जनवरी 2022 से अक्टूबर 2022 ठीक है? अगर आपके पास टाइम है तो ही आप लास्ट चार से पाँच महीने की करंट अफेयर्स देखिएगा 2021 के लिए, और वो भी बहुत इंपॉर्टेंट वाले, जैसे जो अवार्ड दिए हैं, गेम्स दिए हैं, कोई बहुत स्पेशल ओकेजन हुआ है, कोई टी ट्वेंटी हुआ है, वर्ल्ड कप हुआ है, मैच हुआ है इम्पोर्टेंट, बस वो देख सकते हैं। और या आप एक, एक और काम कर सकते हैं कि आप किसी यूट्यूब चैनल से कवर कर सकते हैं जो मंथली वीडियो बना के डालते हों, या फिर ईयरली मैगजीन से, जैसे स्पीडी की करंट अफेयर्स आती है, आप उसमें से वन लाइनर होता है तो आप डेली डेली कुछ ना कुछ तो एटलीस्ट आप दस दस लाइन भी पढ़ सकते हो, तो आपका इससे कुछ नुकसान नहीं होगा। मुश्किल से पाँच या दस मिनट लगेंगे उन दस लाइन्स को पढ़ने में, तो आप इस तरीके से भी करंट अफेयर्स कवर कर, कर सकते हो अगर आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। ध्यान रखिएगा कि आपको डेली नहीं करना है करंट अफेयर्स, सिर्फ ईयरली या मंथली करना है, ठीक है। स्टेटिक पार्ट में हम देखते हैं, चूँकि हमारे आपके पास समय कम है तो आपको एक बुक लेनी है, अरिहंत की बुक आती है मनोहर पांडे की, पैंतीस रुपये की, उसमें बहुत पॉइंट टू पॉइंट चीज़ें दी हुई हैं, बिल्कुल पतली सी बुक है वो और बहुत अच्छी है, ट्रस्ट मी। या आप एक काम कर सकते हो कि स्टडी आई क्यू का जो स्टेटिक का जीके का कोर्स है वो भी ले सकते हो, ठीक है। अगर आपके पास एक्स्ट्रा टाइम बच रहा है तो, अगर टाइम नहीं बच रहा है तो आप इसको मत लें प्लीज़, क्योंकि दो ही महीने हैं और आपको सब कुछ इसी में करना है। लास्ट तीन ईयर के जो पी वाई क्यूज़ है ना, वो आप एक काम करिए सॉल्व कर लीजिए, आपको ये घटना चक्र में भी मिल जाएगा, ठीक है, लूसेंट में मिल जाएगा, किरण में मिल जाएगा, या किसी और अरिहंत के ले सकते हैं आप, कोई भी आपकी प्रीवियस ईयर्स की बुक हो तो आप लास्ट तीन ईयर के पेपर सॉल्व कर सकते हैं। आपको ध्यान रखना है कि आपको नंबर लाना है, आपको जॉब लेनी है, ना कि आपको अपनी नॉलेज शो करनी है वहाँ पे। तो बच्चा वही सेलेक्ट होगा जिसको जिसको स्मार्टली पढ़ना आता है, ठीक है। आप कितना भी हार्डवर्क कर लीजिए, आप पूरी लूसेंट पढ़ डालिए, लेकिन अगर एक भी क्वेश्चन उसमें नहीं आ रहा है तो क्या फ़ायदा उस लूसेंट का, ये भी बात है ना। तो आपको स्मार्टली चीज़ें देखनी है। ऑल राइट, आई होप कि आपको काफ़ी सारी चीज़ें इसमें कवर हो गई होंगी, ठीक है। तो ये थी मेरी आज की स्ट्रैटेजी उन बच्चों के लिए जिनको सिर्फ एक जॉब लेनी है और जो जो एक जॉब हासिल करना चाहते हैं उनके लिए सी या डी मैटर नहीं करता, या उनके लिए होम टाउन या कहीं दूर की नौकरी मैटर नहीं करती है। ऑल राइट, तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा ये सारी चीज़ें। और इसी uh, क्रम में मेरी uh, एक दो तीन और स्ट्रैटेजीज़ हैं अभी, तो आई ट्राई कि मैं उनको जल्दी जल्दी अपलोड कर सकूँ और आपका दो महीने का शेड्यूल भी uh, मैं प्रॉपर बना के दूँगी आपको, ठीक है, ताकि आपको सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करनी रहे। और प्लीज़ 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 वैकेंसीज़ अच्छे आने के चांसेस हैं, इसलिए अच्छे से पढ़ लीजिए और अच्छे से मार्क्स ले आइए, फिर आपको सिर्फ स्किल पे मेहनत करनी होगी। Okay, so bye, thank you and take care, और जल्द मिलते हैं आपसे नई स्ट्रैटेजी के साथ। Okay, thank you for watching Steno Tubers, bye bye.